सावन की चौथी सुमवारी दर्शन के लिए पहुचे श्रद्धालू लखी सराय जिले के सुर्या गड़ प्रखंड के अंतरगत कटे हर गाओं में श्री श्री 108 बाबा गौरी शंकर धाम में सावन की चौथी सुमवारी को सरकारी पूजन के उपरान सारवजनिक लोगों के लिए भी कुछ देर के लिए पट खोल दिया गया पट खोलते ही शद्धालू ने सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए बाबा पर जला भिशे किया और इस दोरान सारवजनिक पूजा किया गया पूजा करने के बाद पट को फिर से बंद कर दिया गया लखी सराय से संतोष कुमाद गुपता की रिपोर्ट बिहार में लगा दुबारा लागडाउन से जिले में हर रोज कुरोना वाइरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए नगरपरिशत पूरे शहर को लगातार सेनेटाइज करने में जुटी हुई है जिंडर मशीन के द्वारा नगरपरिशत करमी मुख्य सडक से लेकर नगरपरिशत के 33 वाडों के गली चौराहें पर सुब़ शाम सेनेटाइज कर रहे हैं अशोक धाम मंदिर में भी सेनेटाइजेशन का काम किया गया साथी साब सभाई का भी इस दौरान पूरा खयाल लखा गया इस कारे में लगे नगरपरिशत के करमियों का भी पूरा खयाल लखा जा रहा है सभी को मास्क गलप्स लगा कर ही काम करने का निर्देश दिया गया है ताकि संक्रमर का खत्रा एक दूसरे से ना फैले और कोरोना वाइरस को समय रहते जल्द से जल्द काबू किया जा सके लखी सराय से संतोष हुमार गुप्ता की रिपोर्ट मुगेर जिले से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर पर है हमारी पहनी नजर तो गुड़िये अपना मुगेर यूट्यूब चैनल के साथ पल पल की खबरों के लिए सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि यही है धरकन मुगेर की